हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे Lucid Academy ऐप पर। और मैं यहाँ पर बात करने वाला हूँ खुशवंत जी, जो हमारे इंग्लिश master cadre के लिए एक थर्ड सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट राइटर है। थर्ड नहीं, वो सिक्सटी सेवेंथ हैं हमारी फर्स्ट यूनिट के। सिक्सटी सेवेंथ राइटर हैं हमारी किसके, फर्स्ट यूनिट के। मैं थर्ड क्यों बोलने वाला हूं, देखो इससे पहले जो सबसे पहले राइटर हैं हमारे, वो है हमारे आर के नारायण, दूसरे नंबर पर आर, आर राजा राव, थर्ड नंबर पर है हमारे अरुंधति रॉय, ये फोर्थ नंबर पर है। सॉरी, कौन से नंबर के हैं, फोर्थ नंबर के। अब बात कर रहा हूं, देखो इससे पहले जो मैंने एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने इनकी बायोग्राफी को बड़ी अच्छे से एक्सप्लेन किया है। अब यहां पर इनकी बायोग्राफी के बाद मैं एक्सप्लेन करने वाला हूं उनकी वर्क्स को, और हर वर्क्स की यहां पर मैं समरी बताऊंगा विद डिटेल के साथ, जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। केवल आप सुन करके ही और यहां से उस डिटेल को नोट करके ही आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। और बस आपको क्या करना है, इसकी एमसीक्यूज की जो मैं प्रैक्टिस कराऊंगा वो करनी है, आपको कहीं भी कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो टाइम ना वेस्ट करते हुए अपनी इस वीडियो को मैं क्या करता हूं, शुरू करता हूं। चलिए, तो देखिए, अगर मैं बात करूं, पहले थोड़ा सा रिपीट कर लेते हैं कुशवंत म-, कु-, खुशवंत जी की। तो खुशवंत जी का जो नाम था वो कुशल सिंह था, जो उनकी दादी ने लिखा था, ठीक है ना। और जो उनकी जो बर्थ हुआ था वो कब हुआ था, नाइनटीन फिफ्टी फाइव, नाइनटीन फिफ्टीन में, उन्नीस सौ पंद्रह में, कहाँ पर, हिदल में, जो कहाँ आया, पाकिस्तान में। और उनकी जो डेथ हुई थी वो टू थाउजेंड फोर्टीन में हुई थी। कहाँ पर हुई थी भाई, टू थाउजेंड फोर्टीन में, दिल्ली में। इतना मैंने आपको बता चुका था। और उन्होंने लॉ की पढ़ाई लंदन से की थी। उनको भारत, वो पंजाब रत्न, पद्म विभूषण, पद्म भूषण, इनको और, और साहित्य अकेडमी की फेलोशिप भी मिली थी। ये सारी चीजें मैं पहली वीडियो में बात कर चुका हूं। अब मैं यहां पर अगर बात करूं तो उनकी जो सबसे पहली वर्क्स है, जो उनका पहला नोवेल है, वो कौन सा है, train to pakistan. ये कब आया था, नाइनटीन फिफ्टी सिक्स में, ठीक है। अगर अब ये जो नोवेल्स है इसको हम लोग आज एक्सप्लेन करेंगे, बड़े अच्छे से समझेंगे और इसकी स्टोरी को जानेंगे एग्जैक्टली ये है क्या। एक और बात मैं आपको बता दूं, जैसे इस, इसका नाम है train to pakistan, उससे आपको समझ में आ गया होगा, क्योंकि ये जो स्टोरी है वो नाइनटीन फोर्टी सेवन का जो मसेकर सीन हुआ था, वो सीन जिसमें क्या हुआ था, एनिहिलेशन हुआ था, नरसंहार हुआ था। इधर से उधर पाकिस्तान से जो गाड़ी भर के आ रही थी उस वो लाशों से भर के आ रही थी, हर जगह पर क्या हुआ था, खून खराबा हुआ था। उसी दर्दनाक की, उसी दर्दनाक कहानी को यहाँ पर इन्होंने अपनी नोवेल्स में क्या किया है, एक्सप्लेन करने की कोशिश की है। आशा करता हूं ये आपको समझ में आएगा। तो चलिए हम लोग पहले इसके करेक्टर्स की बात करते हैं और फिर बात करते हैं इसकी समरी की, ठीक है। चलते हैं। तो हमारा पहला नोवेल कौन सा है, train to pakistan, याद रखना खुशवंत जी का पहला नोवेल, उसे हम एक्सप्लेन करने वाले हैं। चलते हैं भाई, ये देखो ये रही, इन सबको हम लोग एक्सप्लेन करेंगे यहां पर। तो देखो भाई क्या लिखा है, train to pakistan कब आई थी भाई, नाइनटीन फिफ्टी सिक्स में आई थी। और ये स्टोरी किसकी है, जुगत सिंह और नूरन की। ये हिस्टोरिकल नोवेल है। इस सबको मैं यहाँ पूरे ओरली सारी चीजें एक्सप्लेन करता हूं और डिटेल के साथ क्या है समझते हैं।
देखिए यहाँ पर train to pakistan कब आया था? 1956 में, ठीक है भाई। और ये जो लिख, लिख तो इन्होंने 1950 में लिया था, पर इन्होंने 6 साल बाद इसे पब्लिश कराया था। कितने साल बाद? 6 साल बाद पब्लिश कराया था, याद रखना, ठीक है। इसकी जो सेटिंग है, यानी ये जो इन्होंने स्टोरी बनाई है, जो स्टोरी है वो कहाँ की है? पाकिस्तान, सॉरी पंजाब की है। जो सेटिंग कहाँ की है? पंजाब की है, ठीक है। अब बात करते हैं, पंजाब में एक गांव है मोनो मांजरा। क्या नाम है भाई उस विलेज का नाम क्या है? मोनो मांजरा करके एक विलेज है, फिक्शनल टाउन है। जैसे आर के नारायण का मालगुडी हुआ करता था, ऐसे ही किसका भाई ट्रेन, जो khushwant singh जी का फिक्शनल टाउन क्या है? मोनो मांजरा। ये का भाई पंजाब का एक गांव है जहां पर हिंदू मुस्लिम सिख सब लोग एक साथ बड़े अच्छे तरीके से रहते हैं, बड़े मस्त तरीके से रहते हैं। आपको पता है train to pakistan जो जिसका नाम है, तो आपको पता है ये 1947 की कहानी है। 40 वो जो समय था ना जब बंटवारा हुआ था, लोग अपने डिसलोकेट हो रहे थे इस जगह से, अप, मतलब पाकिस्तान जो मोमडन लोग थे वो पाकिस्तान में जा रहे थे और पाकिस्तान में जो सिख लोग थे या हिंदू लोग थे वो यहाँ आ रहे थे। उस दौरान क्या हुआ था, दंगा भड़क गया था और वहां पर मोमडन्स लोग जो मुसलमान लोग हैं वो हिंदुओं को मार रहे थे, सिखों को मार रहे थे, और इधर सिख लोग और जो हिंदू लोग हैं वो किसको मार रहे थे, मुसलमानों को। इस तरीके से यहाँ मसेकर सीन चल रहा था। अब बात करते हैं भाई इस स्टोरी की। तो ये क्या है, मोनो मांजरा गांव है। ये गांव बड़ा मस्त था, इनका जो दंगा वंगा चल रहा है इसका ध्यान ही नहीं था, ये अपने में ही मस्त थे। अब क्या होता है, वहां पर एक रामलाल बंदा होता है, रामलाल नाम का एक बंदा होता है जो क्या होता है, बहुत ही रिच पर्सन होता है। और ये क्या करता है भाई, ये मनी लेंडर का काम करता है। मनी लेंडर उसे कहते हैं जो पैसे उधार देता है और उ-, उसके बदले ब्याज लेता है, इंटरेस्ट लेता है। तो ये क्या था, पैसे वाला था और लोगों को पैसे उधार देता है और उसके बदले में ब्याज लेता है। अगर कोई पैसा नहीं देता तो ये उस पर जुल्म भी करता है। ये चीजें इसमें मेंशन है। अगर बात करें यहाँ पर मल्ली नाम के, मल्ली नाम का एक डकैत है। डकैत तो समझते हो ना, जो डकैती करते हैं, लूटपाट करते हैं, उसको बोलते हैं, ठीक है ना। जुगल सिंह इसमें प्रोटागोनिस्ट है। प्रोटागोनिस्ट उसे कहते हैं जो उस, जो भी नोवेल्स हो या जो भी स्टोरी है उसका मेन कैरेक्टर, ठीक है ना। और एंटोगन, एंटागोनिस्ट बोलते हैं उस स्टोरी का क्या होता है, जो प्रो-, जो मेन हीरो एक्टर मेन होता है उसमें उसका अपोजिट होता है। कहने का मतलब है प्रोटागोनिस्ट का अपोजिट एंटागोनिस्ट, समझ में आया होगा। अब बात करते हैं यहाँ पर, तो जुगल सिंह होता है जिसको शॉर्टकट में जुग्गा या जुगल सिंह बोल, जुग्गा बोलते हैं। क्या बोलते हैं, जुग्गू या जुग्गा बोलते हैं, ठीक है। इसका एक दोस्त था इकबाल जो दिल्ली में रहता है। क्या नाम था, इकबाल सिंह, जो दिल्ली में रहता है। फिर जुगल सिंह प्यार किससे करता है, नूरन से। नूरन क्या है, इमाम बख्श की बेटी है। ये क्या मैटर है समझाता हूं। देखो इस गांव में क्या है, एक क्या है भाई, गुरुद्वारा है और एक मस्जिद है जिसे हम लोग मॉस्क बोलते हैं। क्या बोलते हैं? मॉस्क। एक गुरुद्वारा है, क्या है भाई? गुरुद्वारा। तो इस मॉस्क की देखभाल कौन करता है? इमाम बख्श। और गुरुद्वारे की कौन करता है भाई? गुरुद्वारे में कौन रहता है? जुगल सिंह रहता है और इसके ये दोस्त मीर सिंह और लंबरदार रहते हैं, ठीक है। इसका एक दोस्त है इकबाल सिंह, जो सोशल वर्कर है पर रहता कहाँ है? दिल्ली में वर्क करता है, ठीक है। अब जुगल सिंह प्यार करता है नूरन को, जो किसकी बेटी है? इमाम बख्श की, जो एक मोमडन है, और ये एक सिख है और ये एक मोमडन है, इसको ये प्यार करता है। दोनों के बीच में अफेयर चल रहा है, ठीक है। एक हुकुम चंद नाम का डीसीपी है, डिप्टी कमिश्नर ऑफ पुलिस, जिसे मजिस्ट्रेट भी कहा गया है उसमें, तो वहां पर एक अधिकारी है हुकुम चंद नाम का, ठीक है। समझ में आया इस स्टोरी में। अब हसीना क्या होती है, ये हुकुम चंद क्या होता है, एक प्रोस्टिट्यूट को लेके आता है। प्रोस्टिट्यूट बोले तो वैश्या, क्या बोले तो वैश्या, उसे लेके आता है जिसका नाम क्या था? हसीना। समझ में आया। तो ये मीर सिंह और लंबरदार क्या है भाई, ये जुगल सिंह के साथ किसमें काम करते हैं भाई, ये गुरुद्वारे में ही रहते हैं। इतना समझ में आया। अब इस स्टोरी को शुरू करते हैं, क्या है। हालांकि इस स्टोरी को मैंने यहाँ पर इस तरीके से एक्सप्लेन किया हुआ है कि स्टोरी किससे पहले की है भाई, पार्टीशन से पहले, 1947 के पार्टीशन से पहले की है। तो चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ, पहले से एक्सप्लेन कर देता हूँ ओरली, फिर इसको मैं जल्दी से इसकी समरी को वहां पर आपको अंडरलाइन करके समझा दूंगा। समझते हैं। देखो क्या होता है कि जनरली इसका नाम क्या है, मोनो मांजरा गांव होता है। यहाँ पर लोग सभी बड़े हिंदू मुस्लिम सब सिख ईसाई सब लोग मिलजुल कर रहते हैं, ठीक है। अब क्या होता है वहीं पर, तो यहाँ पर ये जो रामलाल नाम का जो बंदा होता है, क्या होता है, इसका, इसकी हत्या हो जाती है, इसका मर्डर हो जाता है। और ये भी पता होता है कि मर्डर किया किसने, मर्डर किया था मल्ली ने। मल्ली ने क्या किया, इसका मर्डर किया और इसके घर में से इसके पैसे लूट लिए, ठीक है। इतना क्लियर होता है। अब क्या होता है यहाँ पर, पर प्रॉब्लम ये होती है कि मल्ली को अरेस्ट करना चाहिए पुलिस को, पुलिस मल्ली को अरेस्ट नहीं करती, पुलिस अरेस्ट किसको करती है, जुगल सिंह और इकबाल सिंह को। इकबाल मर्डर के ठीक बाद में आया होता है, कहां पर, इस गांव में, म-, मनो माजरा में, ठीक है। याद रखना कि जो train to pakistan का फिक्शनल विलेज का नाम क्या है, मनो माजरा, मनो माजरा ये था। तो यहां पर आ रखा होता है, तो इन दोनों को पुलिस बेवजह ही क्या कर लेती है, अरेस्ट कर लेती है, ठीक है। अब क्या होता है यहां पर, इसे जब अरेस्ट कर लेती है, पर यहां पर सिचुएशन तो ये होती है, जो जुगल सिंह है, जो जुग्गू है, जब ये मर्डर हुआ होता है, वो तो नूरन के साथ खेत में मौज कर रहा था। खेत में मौज करने का मतलब समझ रहे हैं, दोनों के साथ खेत में ये दोनों एक, अ, दूसरी पोजीशन में थे, ठीक है ना, दोनों में अफेयर चल रहा था जिसका, जिसके लिए खेत का यूज करते थे। ये चीजें इसमें साफ तरीके से खुशवंत जी ने मेंशन की है, ठीक है। उस दौरान था इकबाल सिंह दिल्ली में था, और इकबाल सिंह जिस दिन वो मर्डर के ठीक बाद में आया है, कौन, यहाँ पर इस गांव में, फिर भी पुलिस इन्हें डि-, क्या कर लेती है, अरेस्ट कर लेती है। और जो नूरन है वो क्या है, इमाम बख्श जो इस मस्जिद का क्या है, मेन बंदा है, ये उसकी बेटी है।
ये ठीक है, इन दोनों का बीच में अफेयर चल रहा है। अब क्या होता है, यहाँ का जो हुकुम चंद नाम का कौन होता है, डीसीपी होता है, वो थोड़ा करप्ट टाइप का बताया है इस, इस नोवेल में, करप्ट टाइप का होता है, होता हिंदू है, करप्ट टाइप का बंदा है। और वो क्या करता है, मल्ली से इसका लेन देन चलता रहता है, मल्ली इसको पैसे भेजते रहता है। तो इसी वजह से ये क्या करता है, इन दोनों को फंसा देता है, जुगल सिंह को और किसको, इकबाल को फंसा देता है। ठीक है, ये पूरी कोशिश करता है कि जो इकबाल बंदा है ना, इसके नाम का फायदा उठाने का, क्योंकि उस समय क्या चल रहा था, आगे की बात बता रहा हूँ ये थोड़ी सी, उस समय क्या चल रहा था, हिंदू और मुस्लिम ये जो क्या चल रहा था, मसेकर सीन चल रहा था, पार्टीशन हुआ था, तो लड़ाइयाँ चल रही थी। तो ये क्या करता है, इसको मुसलमान बनाने की कोशिश, इसे बोलता है, पहले तो चेक करता है इसकी पैंट उतरवा के कि मुसलमान है या नहीं है। तो ये देखता है कि ये मुसलमान नहीं है, ये क्या है, एक सिख है। दूसरे नंबर पर फिर क्या करता है, इसका जो नाम लोगों को बताता है वो मोहम्मद इकबाल सिंह नाम से बताता है, क्योंकि जिससे लोगों की सिंपैथी इसकी तरफ से हट जाए और लोग इससे हेट करें और इसको, इसकी मदद करें, किसको, हुकमचंद की मदद करें और हुकमचंद को ब्लेम ना करें कि किसी निर्दोष आदमी को इसने अरेस्ट कर लिया है। ठीक है, यहां तक स्टोरी चलती है। अब क्या होता है, देश में दंगे हो रखे होते हैं और देश में क्या हो रखा होता है, पाकिस्तान से जो ट्रेन आती है वो लाशों से भर के आती है और उनमें से कोई वापस नहीं आता। अब ऐसे ही क्या होता है, खुशहाल लाइफ चल रही होती है, बस ये दोनों जेल में होते हैं। ठीक है, इनको खूब टॉर्चर किया जाता है और ये बोला जाता है कि अपना ये क्या कर लें, मर्डर वाला जो, जो एक्सेप्ट कर लें कि हमने मर्डर किया है। यहां तक क्लियर है। अब क्या होता है कि एक ट्रेन आती है पाकिस्तान से, जैसे कि दिल्ली में आ रही थी पाकिस्तान से, वैसी एक ट्रेन आती है पंजाब में, जो या इसके जो वहां पर रेलवे स्टेशन होता है, कहां पर, मोनो माजरा में। तो वहां पर वो ट्रेन में पूरी की पूरी लाशें भरी हुई हैं। जैसे ही यहाँ मनो माजरा के लोग ये सीन देखते हैं तो वो क्या करते हैं, अब उनको डर लगने लग, अब उनको डर लगने लग जाता है, दहशत फैल जाती है और इतना गुस्सा भर जाता है। किसके लिए, मुसलमान के लिए, क्योंकि वहां पर मुसलमान क्या थे, थोड़े कम कम नंबर्स में रहते थे। अब क्या होता है, वहां के मुसलमान और डर जाते हैं, कुछ तो वहां से छोड़ के जाना शुरू कर देते हैं, कुछ लोगों का वहां के लोगों से क्या था, भाईचारा था, तो इसलिए वो वहां पर रहते हैं। अब क्या होता है, पूरी सिख कम्युनिटी ये क्या बुलाती है, एक मीटिंग बुलाती है। कहां पर, एक गुरुद्वारे में, गुरुद्वारे में मीटिंग बुलाती है। तो वहां पर एक मीटिंग होती है और मीटिंग में ये डिसाइड किया जाता है, इमाम बख्श को भी बुलाया जाता है वहां से, दूसरे मोमडन की तरफ से इमाम बख्श को भी बुलाया जाता है और ये डिसाइड किया जाता है कि जनरली कि इमाम बख्श को बोला जाता है कि आपके पास इतने सम, एक दिन का समय, आप इनको बोलिए यहाँ से चले जाएं, नहीं तो हमारे ये साथी हैं सब इनको मार देंगे, इतना इनमें गुस्सा भर रहा है। तो इमाम जो बख्श था वो तो मान ल-, मान लेता है और वो किसके साथ जाना चाहता है, नू-, नूरन अपनी बेटी के साथ वहां से निकलने का ठान लेता है। लोग जा ही रहे होते हैं तो अगले दिन फिर एक और मीटिंग होती है जिसमें ये सब लोग पार्टिसिपेट करते हैं, मीर सिंह, लंबरदार, और भी जो लोग होते हैं वहाँ गांव के जो मेन मेन सिख लोग होते हैं वो पार्टिसिपेट करते हैं। तो वहाँ पर अब गांव लोग ये सोच, ये जो बंदे हैं वहाँ पर ये डिसाइड करते हैं, सरदार लोग सिख लोग ये डिसाइड करते हैं कि ये जितने भी मोमडन हैं इन्होंने वहाँ से पंजाब से हमारे लोगों को मारा है तो हम भी इनको मारेंगे, ख़त्म कर देंगे, इनको स्टेशन पर ही ख़त्म कर देंगे, ये डिसाइड करते हैं। पर ये जो मीर सिंह है और लंबरदार जो इसके दोस्त होते हैं ये क्या करते हैं, डिसएग्री एट मुस्लिम्स किलिंग, यानी ये डिसएग्री होते हैं, ये बोलते हैं हम ऐसा नहीं करेंगे, हम नहीं जाएंगे, तो ये गुरुद्वारे में ही चले जाते हैं। अब क्या होता है, ये जो नूरान है, इमाम बख्श जब छोड़ के जा रहा होता है, पाकिस्तान जाना चाह रहा होता है, तो ये पता चलता है कि नूरान को ये पता चलता है कि वो जुगल की, जुगल यानी जग्गू के बच्चे की माँ बनने वाली है। क्या बनने वाली है? जुग-, जग्गू के बच्चे की माँ बनने वाली है, यानी वो प्रेग्नेंट है। तो ये जाना नहीं चाहती, पर मजबूरी में ये अगर नहीं जाएगी तो मर जाएगी, तो ये क्या होती है, इसके साथ जाती है। चल अभी पहुंचे नहीं, अभी स्टेशन पर ये लोग जा रहे हैं, इतना इसमें दिखाया गया है। अब क्या होता है यहाँ पर, इसमें क्या होता है कि वहां पर ये जो हसीना नाम की जो प्रोस्टिट्यूट थी वो हुक्मचंद उसे प्यार करने लग जाता है। किससे? उस तवाइफ या वेश्या से। अब तो क्या होता है, हसीना नाम से ही आपको समझ में आ गया ये भी मोमडन है। तो क्या इसको पता चलता है कि भाई ये क्या होता है, हुक्मचंद को पता चलता है कि यहाँ के जो सरदार लोग हैं, जो यहाँ के हिंदू लोग हैं, वो क्या करेंगे, स्टेशन पर मेरी हसीना को भी मार देंगे। तो इसको लेकर के ये बहुत परेशान होता है, जबकि पहले ये सपोर्ट कर रहा था कि ये दंगे बढ़े और मुसलमान लोग खत्म हो क्योंकि ये हिंदू हैं। इस चीज को khushwant singh ने साफ दिखाया है, एक हिंदू को टेररिस्ट के रूप में, सॉरी एक करप्ट पर्सन के रूप में बताया गया है। ठीक है, अब क्या होता है, ये हसीना को बचाने के लिए क्या करता है, ये यहाँ पर अभी इससे पहले एक घटना और होती है, इसको अभी जो मैं बताने वाला हूँ, हसीना को बचाने से पहले एक क्या होता है, एक घटना और होती है, जो एक वहां पर रिवर होती है। क्या होती है? रिवर होती है, और उस रिवर में पानी बहुत ज्यादा आ जाता है, एक डेंजर लेवल होता है ना, उससे ऊपर पानी आ जाता है। क्लियर है ना? तो लोग डर जाते हैं कि कहीं बाढ़ ना आ जाए और हम बाढ़ की वजह से यहाँ गांव में ना रह जाएं और हमारे को फिर ये लोग मार देंगे। ये थी। तो ये क्या करते हैं, वहां से निकल लेते हैं और वहां पर जो कैंप बनाए गए होते हैं, रिफ्यूजी कैंप में जाकर के ये लोग रुक जाते हैं। इनमें ये सब लोग शामिल, शामिल होते हैं, नूरन, ये हसीना, ये सब होते हैं। अब क्या होता है, जब इसको ये पता चलता है हुकुमचंद को कि मेरी हसीना भी मारी जाएगी, तो ये इनको पता था कि सब लोग जुगल सिंह की बात मानते हैं। किसकी बात मानते हैं? जुगल सिंह की। तो ये जुगल सिंह को छोड़ देते हैं, तो जुगल सिंह इकबाल को भी छुड़ा लेता है। तो ऐसे करके दोनों को ये छोड़ देता है और ये बोलता है कि तुम ही इसको बचा सकते हो। तो क्या करता है, इकबाल सिंह जेल में रह करके इतना परेशान हो जाता है, इतना परेशान हो जाता है, ये गुरुद्वारे में जाता है और मत्था टेकता है और बोलता है कि मुझे कुछ नहीं कर रहा, जो मर रहा है मरे। और ये क्या करता है, एक विस्की ला, विस्की की बोतल लाता है और उसे पी करके सो जाता है गुरुद्वारे के अंदर ही। क्लियर है ना? अब क्या होता है, जैसे ही जुगल सिंह आता है, वो गुरुद्वारे में आता है और अपने दोस्तों से बात करता है, मीर सिंह से और लंबरदार से। मीर सिंह और लंबरदार बताते हैं कि इकबाल सिंह सो रहा है। तो ये एक जुगल सिंह इनको बोल के चला जाता है कि मैं अपने टारगेट पर जा रहा हूं, मैं अपने लोगों को बचाने जा रहा हूं, यानी ये मोमडन्स को मरने नहीं देना चाह रहा था।
ये चीजें बताई है। अब क्या होता है यहाँ पर, और ये दूसरे नंबर पे अपनी जो जिसे जो प्रेम करता था नूरन को भी बचाने जाता है वहां पर, तो ये अपने ही लोगों से लड़ जाता है। कौन? जुगल सिंह। तो आपको याद आई होगी मूवी कौन सी वाली, जो गाना आपने सुना है मैं निकला गड्डी लेके, गदर मूवी याद आई होगी ना, सेम कुछ कुछ पार्ट इसका वहीं से लिया गया है, ठीक है, उस मूवी का पार्ट यहीं से लिया गया है, ठीक है। अब क्या होता है भाई, एक प्लान की कर रखा होता है, जो वहां के जो लोग हैं, जो सिख और हिंदू लोग हैं, तो वहां ने ये वहां ये प्लान करके रखा हुआ होता है कि जो ट्रेन है ना, ट्रेन खचाखच भरी हुई जा रही है अंदर बाहर, और उस समय क्या थी, ये इलेक्ट्रिक ट्रेन नहीं चलती थी। कैसी ट्रेन चलती थी आपको पता होगा, ये ट्रेन चलती थी जो कोयले वाली, तो जिससे कि लोग छत पर भी बैठ के जा सकते थे। तो बहुत सारे लोग छत पर बैठ के जा रहे हैं, अंदर से ज्यादा लोग तो छत पर बैठ के जा रहे हैं। तो वहां पर क्या होता है, वो जो सिख लोग हैं ना, यहाँ पर एक प्लान बनाते हैं कि लोहे का तार बांध देंगे, सॉरी रस्सी बांध देंगे, यहाँ पर लोहे की रस्सी है, रस्सी बांध देंगे, और उससे क्या होगा कि जो ट्रेन के ऊपर लोग हैं, जैसी ट्रेन चलने लगेगी तो उस रस्सी से टकरा जाएंगे और वो लोग क्या है, नीचे गिर जाएंगे, ठीक है ना। क्या होगा, लोग नीचे गिर के मर जाएंगे, उनकी मौत हो जाएगी। ऐसे करके इनका हत्या करने का प्लान था ऐसे। तो यहाँ पर तुरंत कौन पहुंच जाता है, जुगल सिंह। और जुगल सिंह को ये पता चलता है, तो जुगल सिंह सरदार था, तो उसके पास कटारी होती है, वो कटारी को निकालता है और उस रस्सी को काट रहा होता है, काटता है। अब कटारी से लोहे की रस्सी है थोड़ा सा, उसका कटारी बहुत मजबूत थी, पर वो उसे काट पूरी तरीके से जैसे तैसे काट रही होता है, तोड़ रहा होता है, मतलब टूट जाए वो रस्सी, ऐसा कर रहा होता है। तो वहीं पर एक बंदा देख लेता है, जो ये, ये सिखी होता है, वो ये देख लेता है कि ये तो मुसलमानों को बचा रहा है, तो वो उसमें क्या होता है, गोली मार देता है। किसमें, जुगल सिंह में। जुगल सिंह रस्सी को काट करके ही रस्सी के साथ नीचे गिर जाता है, क्योंकि उसको गोली लगी हुई होती है। और वो कहां पर गिरता है, रेल की पटरी पर। और जब वो रेल की पटरी पर गिरता है तो वो रेल उसके ऊपर से होके चली जाती है, बट वो जितने भी सारे लोग थे वो सब बच जाते हैं। तो यहाँ पर खुशवंत जी ने ये बताने की कोशिश की है, यहाँ पर उन्होंने क्या बताया, ह्यूमैनिटी के बारे में बात की है कि यहाँ पर कि लोगों को प्यार से जीता जा सकता है, उन लोगों ने मारा है तो हम क्यों मारें। तो यहाँ पर एक कुर्बानी की बात की गई है एक सिख की, और सिख ने दूसरे रिलीजन्स के होते हुए भी उन्होंने क्या किया, उनके लिए बलिदान दे दिया, सेक्रीफाइस कर दिया। इतने में ही ये नॉवेल्स हमारा क्या होता है, खत्म हो जाता है। आशा करता हूं इनकी जो अगले नॉवेल्स है मैं इसी तरीके से एक्सप्लेन करूं। अगर आपको चीजें ठीक लगे तो चैनल को शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और लाइक करिए। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।